हेलो एवरीवन, उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे। अगर आप हरी मिर्च खाने के शौकीन हैं तो इस तरीके से हरी मिर्च का अचार बनाएं। ये कम समय कम मेहनत में बन जाता है। इसे बनाना बहुत आसान है। यहाँ पर मैंने हरी मिर्च का अचार बनाने के लिए लिए हैं मसाले, रिफाइंड ऑयल, Dhaniya powder, रेड चिली पाउडर, हरी मिर्च, आमचूर पाउडर, chaat masala, जीरा पाउडर, सॉल्ट। और हरी मिर्च को मैंने धोकर अच्छे से पोंछ लिया था और इसे हम अब इसकी जो पीछे वाली डंडी होती है उसको निकाल देंगे और इस तरीके से हरी मिर्च में चीरा लगा देंगे। इसी तरीके से मैं सारी मिर्च में चीरा लगा दे रही हूँ। एक हरी मिर्च को बीच से अलग कर लेंगे। सभी हरी मिर्च दो टुकड़ों में अलग हो गई हैं और इस पॉइंट पर मैं गैस चला के पैन को रख देती हूँ गैस पर और इसमें one teaspoon refined oil add करूँगी। आप कोई सा भी Cooking oil इसमें डाल सकते हैं। और यहाँ पर मैंने 1 टीस्पून राई डाली है पैन में और जब राई हमारी तड़क जाए तो हमें जो हरी मिर्च तैयार की थी उसको डाल देंगे। अब इसको हम 2 से 3 मिनट तक फ्राई करेंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। आप इस अचार को साल भर के लिए स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। और किसी भी चीज़ के साथ, यानी आप इसे समोसा, कचौड़ी, पराठा, पकौड़ी, किसी भी तरह के खाने के साथ सर्व कर सकते हैं। इसका टेस्ट आप डबल पाएंगे। और हमारी हरी मिर्च का कच्चापन निकल गया है। अब इसमें हम मसाला पाउडर ऐड करेंगे। सूखे मसालों में मैं डाल रही हूँ Dhaniya powder half teaspoon, Haldi powder 1 teaspoon, जीरा powder half teaspoon, red chilli powder half teaspoon. Red chilli powder Kashmiri मिर्च है जो कि तीखी नहीं होती है। गरम मसाला डाल रही हूँ हाफ टी स्पून। और यहाँ पर मैं आमचूर पाउडर डाल रही हूँ हाफ टी स्पून। मसाले जितना अच्छे से भुनेंगे उतना ही इसका टेस्ट और बढ़ेगा। सफ़ेद नमक डाल रही हूँ स्वाद अनुसार। अब मैं डाल रही हूँ इसमें black salt. ये स्वाद को अचार के और भी ज़्यादा एनहेंस करता है। Chaat masala 1/4 टीस्पून। बाकी के जो मैं chaat masala बचा ले रही हूँ उसको हम बाद में ऐड करेंगे जब रेसिपी हमारी कंप्लीट हो जाएगी। सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये खाने के स्वाद के साथ साथ हेल्दी भी है क्योंकि ये कम ऑयल में बन रहा है। 1 टीस्पून ऑयल में मैं इस अचार को बना रही हूँ। मसालों को हमें मिक्स करना है ताकि मिर्च के ऊपर अच्छे से मसालों की कोटिंग लग जाए और इसको हल्के हाथों से मिक्स करना है।
इसको हम दो से तीन मिनट ढककर पकाएँगे ताकि मसाले अच्छे से भुन जाएँ। दो से तीन मिनट हो गए हैं, पैन के ढक्कन को हटाकर चेक करते हैं। ये देखिए, अब इसमें हम ऐड करेंगे chaat mashala. और इस रेसिपी का मेन इंग्रेडिएंट है सौंफ का पाउडर, जिसको मैंने घर पर ही पीस कर बनाया है। इसको भी मिक्स कर लेंगे। Chaat mashala और सौंफ का पाउडर भी अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसको हम एक मिनट तक ऐसे ही चला चला के भूनेंगे ताकि अचार में हल्का सा कुरकुरापन आ जाए। तो जब आप इसे सर्व करेंगे तो हल्का सा क्रंची लगेगा तो और भी ज़्यादा लाजवाब टेस्ट आएगा इस अचार का। ये देखिए हमारा अचार रेडी है हरी मिर्च का। अब चलते हैं सर्व करने के प्रोसेस में। यहाँ पर मैंने एक प्लेट में इसको सर्व कर लिया है। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो मेरी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी न्यू रेसिपी का वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। Thank you for watching.